तो hello everyone, welcome back to YouTube channel. फिर से बहुत दिन के बाद मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ। मैं हर रोज़ हर बार जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ सेम चीज़ बोलता हूँ, हर एक वीक पे टू टाइम्स थ्री टाइम्स मैं वीडियो अपलोड करूँगा। But it's getting quite difficult to manage time because मतलब दो दो चैनल को मेंटेन करना, खुद से पर्सनली ट्रेड करना, टेलीग्राम ग्रुप पे आप मेरा ट्रेड व्यू शेयर करना, तो पॉसिबल नहीं हो पाता। फिर भी मैं दिन का मतलब पंद्रह घंटा तो आई थिंक मैं दे ही देता हूँ कम्प्लीटली यूट्यूब, टेलीग्राम ये सब के लिए। बट अगर मैं एक ही चैनल होता मैं आई थिंक हर एक दिन मैं इस पे वीडियो अपलोड कर पाता। बट फिर भी मैं ट्राई करूँगा, कोशिश करूँगा इस चीज़ को कंटिन्यू करने के लिए। एंड ये जो आज का वीडियो है बेसिकली वहाँ पे मैं ना कोई इंडिकेटर अप्लाई किया हूँ, ना कोई वहाँ पे लेवल ड्रॉ, हाँ लेवल कुछ मैंने ड्रॉ किया हुआ है। देखो वो सिंपल प्राइस सेक्शन तो आपको देखना ही है, ठीक है। सिंपल प्राइस सेक्शन के साथ मैंने Candlestick को देख के कैसे ट्रेड किए वो आपको देखने को मिलेगा, because candlestick psychology is something which is everything in any platform, any trading platform. आप कहीं पे भी आप जाके ट्रेड करो, आप forex पे करो, Crypto पे करो, Indian Market पे करो, या फिर आप शॉर्ट टाइम ट्रेड करो, आप किसी में भी करो, candlestick pattern, candlestick psychology is everything. अगर आप उस चीज़ का डीपली अब पता चल गया ना Candlestick क्या बोलना चाह रहा है, अगर वो समझ गए ना तो आपको कोई रोक नहीं सकता प्रॉफिट बनाने के लिए। बट उसके लिए इट्स नीड्स टाइम, आपको टाइम देना होगा। कभी प्रॉफिट होगा, कभी लॉस होगा, कभी प्रॉफिट होगा, कभी लॉस होगा, बट इस साइकिल को कंटिन्यू करना होगा, ठीक है। लोग सक्सेस इसलिए नहीं पाते हैं बिकॉज कुछ टाइम ऐसा होता है उसके बाद गिव अप कर जाते हैं, या फिर वो सीखना ही नहीं चाहते कि मैं जो मिस्टेक्स कर रहा हूँ उसी मिस्टेक को बार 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 रिपीट करते जाऊंगा। That means you are not learning anything from your mistakes ना। मैं हमेशा बोलता हूँ whenever you are making profit you should learn something, whenever you are making loss you should learn more something, ठीक है। जो कोई भी चीज़ आपको मतलब आपको सिखा पाएगा वो लॉस ही आपको सिखा पाएगा, बिकॉज आप लॉस होगा ना तब आपका माइंड पे एक चीज़ आएगा, स्ट्राइक आएगा नहीं कि I need to learn then I have to trade. आप सीखोगे नहीं तो आप कैसे मतलब आपको किसी भी प्लेटफॉर्म आपको लगता है कि इतना ईजी है ये सब मैं बनाना, आपको दिखता होगा जब मैं ट्रेड करता हूँ, मेरा ट्रेड देख के आपको लगता होगा भाई ये ईजी है, इतना ईजी है तो मैं भी कर लूँगा भाई। उसके पीछे ना कंप्लीटली गेम होता है आपका साइकोलॉजी का, आपका माइंडसेट का, ठीक है। अगर आपका माइंडसेट ठीक रहेगा, आपका trading प्लान सही रहेगा, आपका रिस्क आपके पोटेंशियल के अंदर रहेगा, then definitely you will get also success. But whenever you will take risk then your limits, जब आप अपने लिमिट से ज़्यादा रिस्क लेना स्टार्ट करोगे ना तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, हमेशा लोग बोलते हैं रिस्क है तो रिस्क है, बट थिंग इज वो रॉन्ग गलत है। हाँ मैं मानता हूँ अगर आप ज़्यादा रिस्क लोगे तो आपको रिवार्ड्स भी उसी हिसाब से मिलेगा, बट अगर आप लिमिट से ज़्यादा रिस्क लेते हो ना तो वहाँ पे आपको लॉस भी ऐसा लॉस दे के जाएगा ना, उस लॉस को आप कभी झेल नहीं पाओगे, ठीक है। तो लोग यहाँ पे मतलब कोई भी trading प्लेटफॉर्म की बात करते हो, हर एक जगह पे लोग वही करते हैं, गैम्बलिंग करते हैं, बिना नॉलेज का ट्रेड करते हैं। Only because of that 90% लोग लॉस करते हैं, 10% लोग प्रॉफिट करते हैं। बट वो 10% लोग जो मतलब एक लेवल को सर्वाइव करके चले गए ना, जो 90% लोग जो लॉस करते हैं उनका 10% का मतलब जो लोग प्रॉफिट करते हैं उनका इक्वल बराबर होता है। ये जो मार्केट जो मूवमेंट होता है ना, कंप्लीटली एक जीरो सम गेम होता है, ठीक है। कहीं कोई प्रॉफिट कर रहा है तो कोई लॉस कर रहा है, बट अगर कोई लॉस कोई प्रॉफिट बना पा रहा है देन व्हाई नॉट यू. आपको ये भी सोचना, you need to see inside yourself whatever you are making mistakes और something like that, from mistakes से आपको सीखना होगा। एंड यही चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ। एंड ये जो सीरीज मैंने स्टार्ट किया ना, मैं यहाँ पे कोई टिप्स दे रहा हूँ, ना कोई मैं आपको इंडिकेटर बता रहा हूँ, ना कोई Strategy बता रहा हूँ, बट अगर आप मेरा trading स्टाइल देखोगे देन आप एक चीज़ आपको समझ में आएगा कि नहीं प्रोफेशनल ट्रेडर कैसे ट्रेड करते होंगे। वो 10 इंडिकेटर देखने के लिए उनके पास टाइम नहीं है, ठीक है ना, उनके पास कोई आ, मतलब जैसे आ, एक होता है ना कि 10-12 इंडिकेटर लगा लो, लेवल इधर से उधर से इधर से खींच लो, ठीक है, ये सब नहीं होता है। बट अगर आप सिंपल साइकोलॉजी आप समझोगे ना, लेवल पे देखोगे नहीं यहाँ पे बायर्स हैं यहाँ पे सेलर्स हैं, उन दोनों का कन्वर्सेशन को अगर आप समझने के लिए कोशिश करोगे डेफिनेटली आपको भी बेनिफिट होने वाला है। तो ये वीडियो मैं कोशिश करूँगा वीकली एटलीस्ट एक मैं Candlestick psychology के ऊपर मैं वीडियो अपलोड करूँगा। एंड विद दैट मैंने सोचा है हर दिन जो मैं S B I P session लेता हूँ, जहाँ पे ग्रुप में मैं ट्रेड शेयर करता हूँ, ठीक है, जो भी मैं ट्रेड लेता हूँ वही ट्रेड मैं टेलीग्राम ग्रुप में मैं शेयर करता हूँ, उसको मैं कैप्चर करूँगा, कोशिश करूँगा प्रॉफिट होगा लॉस होगा जो भी होगा उसका स्टार्ट्स को मैं एवरी डे रिकॉर्डिंग करूँगा। एंड लॉजिक क्या था, लॉजिक के साथ मैं उसको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके हर एक दिन अपलोड करूँगा। हर एक दिन भी अगर नहीं हो पाएगा तो एटलीस्ट टू, मतलब क्या रिकॉर्डिंग करना बड़ी बात नहीं है, रिकॉर्डिंग के बाद उसको एडिट करना, वॉइस को सिंक्रोनाइजेशन करना, उसके बाद अपलोड करना, ये सब के लिए टाइम टेकिंग होता है। एंड uh, फिर भी मैं कोशिश करूँगा एटलीस्ट मतलब 2 दिन में एक वीडियो में अपलोड करूँगा, ताकि आपको समझ में आएगा, ये साइकोलॉजी समझ में आएगा कि नहीं ऐसे ट्रेड किया जा सकता। तो हर टाइम तो ट्रेड नहीं कर पाते हैं, जब मुझे टाइम फ्री टाइम मिलता है तो मैं ट्रेड लेता हूँ, वो पूरा देखना, उसके साथ लॉजिक हम समझने के लिए कोशिश करना कि नहीं मैं किस लॉजिक पे ट्रेड कर रहा हूँ। अगर हाँ नो डाउट आप मेरा लॉजिक को, मेरा माइंडसेट को आप कॉपी नहीं कर सकते, but you can observe something like that trading style की हाँ मैं ऐसे ट्रेड कर रहा हूँ, तो उसके साथ आप थोड़ा मतलब मॉडिफाई करके अपना खुद का कुछ ऐसा पैटर्न, ऐसा Strategy, ऐसा माइंडसेट आप डेवलप करो, तब आपको फ्यूचर में हेल्प करने वाला है। जैसे कि मैं लास्ट 6-7 साल से ऑलरेडी कर रहा हूँ, तो एक मेरा चार्ट देखने का नज़रिया ऑलरेडी चेंज हो गया। मैं एक्सपेक्ट कर पाता हूँ, प्रेडिक्ट कर पाता हूँ कि नेक्स्ट कैंडल क्या हो सकता है, क्या कैंडल बन रहा है, वो आपको टाइम से होगा, ठीक है। तो चलते हैं स्क्रीन पे, वो देखने के बाद फिर मिलते हैं।
हम लोग देखने वाले हैं Candlestick psychology क्या होता है एंड Candlestick को देख के आप कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हो, प्रीवियस Candlestick का चार्ट हिस्ट्री को देख के आप कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हो कि नेक्स्ट कैंडल क्या होने वाला है, उसी के ऊपर हम लोग काम करेंगे। एंड, uh, अगर आप देखोगे लेफ्ट साइड पे I have chosen some currency pair just like U S D I N R, U S D V R L, U S D D J D,
एंड ये सब मैंने रेंडमली चूज किया सो दैट आपको लगे कि नहीं when you are working on a strategy that should work in different currency pair. ऐसा नहीं कि अगर मैं एक ही करेंसी पेयर पे मैं काम करूँगा तो आपको लगेगा कि नहीं, I have something secret and all like that, so that I am trading only that currency pair and making profits there only. And when you are going with the same strategy you are working on different currency pair, that's not working. So ऐसा कुछ भी नहीं, अगर आप एक करेंसी पेयर हो या दस करेंसी पेयर हो या फिर आप किसी भी प्लेटफॉर्म में जाके काम करो, Candlestick का जो psychology होता है ना वो हमेशा सेम ही होता है। जैसे आप कहीं पे एक इमोट को सेंड करते हो, आप सोशल मीडिया हो कहीं पे भी, मैं पहले भी ये एग्जांपल दिया हूँ, जब भी आप स्माइली का इमोट इमोजी भेजोगे ना तो सामने वालों को स्माइल, स्माइलिंग फेस में है, वो हैप्पी है, तो वो उसका इंडिकेशन सेम ही है। चाहे वो क्या कर सकता है, थोड़ा बहुत उसका मॉडिफिकेशन करके स्माइली भी बहुत अलग-अलग टाइप का आता है, ठीक है, बट जो, अ, रिप्रेजेंट करता है ना वो एक सिंगल चीज़, सिंगल मीनिंग को ही रिप्रेजेंट करता है। तो ये जो Candlestick psychology हो, ये आप इस पे करो, forex पे करो, crypto पे करो, Indian Market में करो, whenever you are going the same strategy, मतलब आपको वो काम करेगा ही करेगा। हाँ, लॉन्ग टर्म जब आप ट्रेड करते हो उस टाइम केसेस में आपको पैटर्न देखना पड़ता है, आपको लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करना पड़ता है, but as we are, uh, doing short time trading, so we have, we need to only predict next candle ना। सो अगर आपको प्रीवियसली कुछ पैटर्न देख के आपको एक कैंडल प्रेडिक्ट करना आ जाएगा तो फिर बहुत है, उसके साथ अगर आप risk management कर लेते हो तो और कुछ नहीं है, और कुछ ब-, मतलब बचा ही नहीं है वहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो मैंने कुछ करेंसी पेयर को मैं चूज कर रहा हूँ, जो जिसका जिसका परसेंटेज डाउन है मैं उसको हटा दे रहा हूँ, ठीक है। एंड मैं और कुछ यहाँ पे रेंडमली मैं चूज करने वाला हूँ करेंसी पेयर को, ताकि और भी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड ले पाएँ एंड मैं आपको करके दिखा पाऊँगा, ठीक है। जितना भी एसेट मैंने लिया सभी पे एक एक ट्रेड लेने के लिए कोशिश करूँगा। एंड अभी अगर आप देखो मेरे वॉलेट पे अभी बैलेंस जो बचा है one lakh seventy six thousand something है, एंड इसी को मैं ग्रो करके आपको दिखाने वाला हूँ। ये मार्केट का ट्रेंड क्या है, अप साइड का ट्रेंड है, ठीक है। ओवरऑल देखो कंटिन्यूसली अप साइड के लिए ट्रेंड है। अभी इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के बाद एक रेड कैंडल बना रहा है, ठीक है। तो अभी आपको क्या देखना, ये जो कैंडल मार्केट फॉल आ रहा है, देखो ये ऑलमोस्ट इसके फिफ्टी परसेंट के आसपास मार्केट आ चुका है। तो ऐसे केसेस में आप क्या कर सकते हो, जो हम लोग नॉर्मली देखते हैं डेट एंड टाइम रेंज को मैं सिलेक्ट करूंगा एंड ये जो बॉटम लेवल है जहां से मार्केट ऊपर गया था इस बॉटम से ये टॉप पोजीशन तक मैं लेके जाऊंगा, ठीक है, because नीचे ग्रीन वीक है, अ, यहाँ पे भी ग्रीन वीक मैं कंसिडर करूंगा, ठीक है। अभी वाला कैंडल अगर इस लाइन पे आके क्लोज करेगा, इधर यहाँ पे क्लोज करता है, इसके ऊपर क्लोज करता है, then मैं वहाँ पे क्या करूँगा, ऑफ साइड के लिए, अ, ट्रेड लूँगा। मैं यहाँ पे डायरेक्टली सेवेंटी थाउजेंड का ट्रेड लेने वाला हूँ बिकॉज मुझे ये श्योर शॉट लग रहा है अभी वाला ट्रेड को एक डाउन साइड का ट्रेड बनना चाहिए, बिकॉज अभी देखोगे ये इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड चल रहा था और सिंगल कैंडल ने आपका यहाँ पे चार चार कैंडल का फिफ्टी परसेंट को कवर किया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे केसेस में और एक कैंडल यहाँ पे रेड बन के ये जो आप वीक देख रहे हो नीचे साइड पे बॉटम का वीक दिख रहे हो, उस वीक के आसपास मार्केट को आना चाहिए। ये मार्केट अभी जा रहा है कहाँ तक, इसका जो फिफ्टी परसेंट लेवल है ना उसको जाके टच करके फिर मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। जो फिफ्टी परसेंट को ब्रेकआउट किया है ना उसी को टच करके फिर मार्केट यहाँ पे नीचे आने वाला, ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड ट्रेड लिया। ऑल्दो मेरे पास one lakh seventy six thousand ही रिस्क था, बट मैंने यहाँ पर रिस्क लिया बिकॉज मुझे पता है अभी वाला कैंडल जो है रेड कैंडल बनना चाहिए। ठीक है, तो ये सब जब आप Candlestick Strategy पे आप काम करते हो ना, कैंडल देख देख के आपको एक आइडिया हो जाता है कि ये जो कैंडल का क्लोजिंग कहाँ पे हो रहा है एंड अभी कैंडल का यहाँ पे बाइंग प्रेशर ज़्यादा है या फिर सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है। तो ये सब चीज़ आप देखोगे ना तो आपको पता चलेगा नहीं एक्चुअल में ये सब चीज़ रियली काम करता है। ठीक है, बट आपको आपके देखने का नज़रिया थोड़ा सा चेंज करना होगा। ठीक है, हर कोई जो चीज़ सोचते हैं वही चीज़ अगर आप सोचोगे नहीं हो पाएगा। यहाँ पे मैंने क्यों ट्रेड लिया, इसके पीछे लॉजिक क्या था, मैंने तो आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया कि इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है तो मैं ऑफ साइड के लिए ट्रेड लेने के लिए आप सोच रहे होंगे। ठीक है, बट यहाँ पे अगर आप देखते हो इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के बाद मार्केट जब नीचे आया, यहाँ पे चार candle back to back green candle बनाया था और सिंगल कैंडल ने ये चार कैंडल का 50% से भी आधा से ज़्यादा भी इसको कवर कर चुका है। That means this indicating that, uh, selling pressure is heavier than buying pressure, उससे ज़्यादा यहाँ पे सेलिंग प्रेशर है। अगर मार्केट पे बाइंग प्रेशर ज़्यादा होता, इन बायर्स का मतलब आधा से ऊपर ही मार्केट सस्टेन करता, उसके नीचे आने नहीं देता। जैसे उसके नीचे आएगा, जैसे हम लोग Indian Market में या फिर forex में, crypto में जहाँ पे हम लोग ट्रेड करते हैं वहाँ पे एसएल हंटिंग के बारे में सोचते हैं कि जब मार्केट उनका मतलब, अ, बायर्स लोगों का 50% से ज़्यादा क्रॉस हो जाता है तो वहाँ पे उनको पैनिक सिचुएशन क्रिएट करता है, तो वो अपना पोजीशन जब काटते हैं तो फ्लो फ्लो में एक फास्ट मोमेंटम देखने को मिलता है। वही सेम चीज़ हम लोग यहाँ पे आइडिया लगाए, इतना स्ट्रॉन्ग ट्रेंड था एंड जब मार्केट ने इसका 50% को ब्रेकआउट ब्रेकडाउन किया, सो दैट वी एक्सपेक्टेड कि एक कैंडल और यहाँ पे रेड कैंडल बनेगा एंड मार्केट ने वैसे ही किया। मार्केट नीचे आया, इनका लो के नीचे इनका मतलब सपोर्ट लिया एंड उसके बाद देखो मार्केट ऊपर जा रहा है। एंड, uh, अभी अगर आप देखते हो दूसरा एसेट हम लोग चूज करते हैं, एक ही एसेट पे हम लोग ज़्यादा ट्रेड नहीं करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखते हो एक ट्रेंड अप ट्रेंड था, फिर मार्केट नीचे आया, यहाँ पे देखो एक लो बनाया, लोअर हाई बनाया, ये भी एक लोअर हाई बनाया, ठीक है। यहाँ से ये सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। अभी मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल मार्क कर दूंगा, बिकॉज यहाँ पे अगर आप देखते हो मार्केट इस पॉइंट से रिवर्सल लेके नीचे आया था, यहाँ पे भी एक रिवर्सल दिया था। मार्केट हो सकता है इसको जाके टच करके क्लोज करेगा उसके नीचे, देन हम लोग वहाँ पे एक डाउन साइड के लिए ट्रेड लेंगे एंड रिस्क में वही 70,000 के आसपास लेने वाला हूँ। एंड अगर ये कैंडल का क्लोजिंग इधर कहीं पे ओपनिंग होता है तो एक कैंडल और ऊपर जा सकता है इस गैप को पूरा करने के लिए, तो मैं यहाँ पे ऑफ साइड के लिए जाऊँगा। सो मैंने यहाँ पे दो ट्रेड लिया बिकॉज मुझे पता है ये वाला ट्रेड, ये जो गैप है ना, इस गैप को पूरा करने के लिए मार्केट जाएगा। बिकॉज अगर एक चार्ट पैटर्न आप देखते हो ना, यहाँ से मार्केट ऊपर गया था, इस लेवल से मार्केट रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, फिर ऊपर साइड पे ये हाई को ब्रेकआउट किया था, ठीक है, ब्रेकआउट करके ऊपर गया था, फिर जब नीचे आएगा ना वो फिर से उस लेवल पे जाके रेजिस्टेंस दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पे जाके इसको टच करके इसके नीचे क्लोज करेगा तो वहाँ से फिर एक डाउन साइड का मोमेंटम आपको देने का चांसेस रहेगा। अगर इसको ब्रेकआउट करता है मार्केट तो इसके ऊपर आपके लिए रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाला है यहाँ पे, ठीक है, रेड एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन, इसको कंसीडर करो या फिर इसको कंसीडर करो, ठीक है, तो वहाँ तक मार्केट को एक होना चाहिए। बट अगर ये सॉलिड कैंडल क्लोज करता है उसके बाद एक रेड डोजी बनने का चांसेस है, जैसे कि मतलब क्या होता ना, वीक क्रिएट करेगा तो ठीक है, मार्केट कंटिन्यूस डायरेक्शन में जाने का चांसेस है, बट अगर ये सॉलिड वॉल्यूम का कैंडल होगा, जैसे मारूबुजू कैंडल होता है, बिना वीक का कैंडल, टेललेस हेडलेस कैंडल बनता है, तो उस केसेस में मार्केट क्या करता है, एक जैसे अगर आप देखते हो उसके नीचे ये क्लोज कर रहा है, आप देख रहे हो ना, तो मुझे लगता है ना यहाँ पे और एक कैंडल ग्रीन बना सकता है। देखो रूल के हिसाब से क्या है ना, देखोगे तो मार्केट के लिए ये जो रूल बनाया ना, ये भी तो विन हो चुका है, इसका रिजल्ट क्यों नहीं आया अभी तक। ओके सो हो गया। तो देखोगे तो मार्केट ने क्या किया, ये ऊपर गया, उस गैप को पूरा किया, बट फिर भी देखो एक वीक छोड़ के आया था, देख रहे हो ना। यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे गिरा था, यहाँ पे ब्रेकडाउन के बाद नीचे गिरा था, यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर गया था, फिर ब्रेकडाउन किया था, ये जो ऊपर जाएगा इसको रेजिस्टेंस बना के फिर मार्केट नीचे आएगा। अब देख रहे हो ना, ये मैं यहाँ पे ट्रेड क्यों नहीं लिया, अगर ये कैंडल थोड़ा सा हाई वॉल्यूम का कैंडल इधर कहीं पे क्लोज किया होता तो मैं यहाँ पे डाउन साइड के लिए ट्रेड लेता। अभी क्या किया ना, मार्केट ने अगर देखोगे कि इतना बड़ा गैप क्रिएट कर दिया, मतलब वीक मतलब शेडो ही है, गैप ही है, तो उस गैप को पूरा करने के लिए मार्केट इस बीच में और एक दो कैंडल डोजी भी बना सकता है, ठीक है। अगर ये फुल वॉल्यूम का कैंडल इधर कहीं पे क्लोज किया होता मैं डाउन साइड के लिए ट्रेड लेता, बट स्टिल देखोगे तो एनालिसिस के हिसाब से जैसे मैंने आपको बोला अगला ट्रेड यहाँ पे जाएगा, वहाँ से जाकर रेजिस्टेंस लेके आया, देखो एग्जैक्टली उस पॉइंट को जाकर टच करके फिर मार्केट नीचे आया, ठीक है। तो ये हो गया। अभी दूसरा एसेट पे ट्रेड करेंगे, एक ही एसेट पे हम लोग ज़्यादा ट्रेड नहीं करेंगे। आप देखो Candlestick psychology को मैं कैसे जज कर रहा हूँ, आप देखो, ठीक है। अभी अगर आप देखोगे कि मार्केट के लिए रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे है, नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल अगर आप देखते हो यहाँ पे मार्केट के लिए, मैं कुछ हॉरिजॉन्टल टूल को ले रहा हूँ, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल रेड एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन को लेके अगर मैं ड्रॉ करता हूँ, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, उसके ऊपर अगर मैं जाके देखूंगा यहाँ पे रेड एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन को लेके यहाँ पे एक है। तो ओवरऑल देखोगे तो मार्केट ने इस लेवल को ब्रेकआउट कर चुका है, बट स्टिल अगर मैं वीक को कंसिडर करता हूँ, ये वीक है, ठीक है। वीक के ऊपर अगर आप देखते हो मार्केट सपोर्ट ले रहा है। अभी वाला कैंडल है ना, अगर मार्केट इस हाई के ऊपर क्लोज करेगा, ये वीक के ऊपर एंड इस हाई के ऊपर क्लोज करता है, तो फिर नेक्स्ट ट्रेड हम लोग ऑफ साइड के लिए जाएंगे, ठीक है, बिकॉज ये हमारा इस लेवल को ब्रेकआउट कर चुका है। एंड ओके, सो मैंने यहाँ पे ऑफ साइड के लिए ट्रेड लिया। लॉजिक क्या है, यहाँ पे अगर आप देखते हो मैंने तीन चार ट्रेड क्यों लिया, देखो अकाउंट को ग्रो करना है तो मुझे रिस्क लेना है, एंड रिस्क जब मैं लूंगा तो ऐसा नहीं कि मैं रैंडमली रिस्क लूंगा ना, तो मुझे यहाँ पे बहुत सारे कन्फर्मेशन है। एक तो इतना सारा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है, उसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल को भी मार्केट ने ब्रेकआउट किया, ठीक है, ये रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट किया, उसके बाद एक रेड कैंडल बनाया, उसके बाद सस्टेन किया, और ये जो ग्रीन कैंडल बना ये रेड कैंडल का वीक और ग्रीन कैंडल का वीक के ऊपर मार्केट क्लोज किया। सो दैट मार्केट क्या करेगा यहाँ पे एक मतलब ऑफ साइड के लिए एक ग्रीन कैंडल बनाने के चांसेस है, ठीक है। तो देखते हैं मार्केट क्या करता है। मेरे हिसाब से तो एक सॉलिड ग्रीन कैंडल बनाना चाहिए था, ठीक है। अगर ये डोजी बनाता भी तो अगला ट्रेड ऑफ साइड के लिए जाएगा, बट रेड डोजी होगा तो फिर मैं आज के लिए और ट्रेड नहीं करूंगा, ठीक है, बिकॉज मनी मैनेज के के हिसाब से मेरा जो रिस्क रिवार्ड है वो मैंने रिस्क ले लिया है, ठीक है। प्रॉफिट से प्रॉफिट बनाने के लिए मैंने रिस्क लिया, अगर विन हो जाता है तो डेफिनेटली हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे और इसको और आठ दस लाख के आसपास कैपिटल को लेके जाने के लिए कोशिश करेंगे।
एंड तीन सेकंड टाइम रिमेनिंग है, दो second and one second, close win है, ठीक है। अगर आप देखते हो क्लोज आईटीएम है, मैंने यहाँ पे ज़्यादा रिस्क ले लिया था, अम, ऐसे रिस्क आपको नहीं लेना चाहिए, ठीक है। बेसिकली बिकॉज अगर आप ये लॉस हो जाएगा तो फिर आपके पास कुछ बचा नहीं रहेगा कि आप उसको अकाउंट को ग्रो कर पाओगे, ठीक है। ओवरऑल अगर आप देखते हो आज के दिन के हिसाब से मैंने कैपिटल कितना से स्टार्ट किया था, एक लाख समथिंग से मैंने स्टार्ट किया था, one lakh seventy six thousand something I think. Then if you see now around six lakh something हम लोगों ने किए, वो भी ये कंटेंट के लिए, ठीक है। तो उसके साथ हम लोग और एक एसेट पे ट्रेड करेंगे, हम लोग बैक टू बैक ट्रेड करें, देख रहे हो ना, एक एसेट पे ज़्यादा ट्रेड नहीं करें, इस पे एक ट्रेड लिए, इस पे एक ट्रेड लिए, इस पे एक ट्रेड लिए, ठीक है। अभी देखो ये यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा है, सेम सिचुएशन देखो, ये जो गैप छोड़ के आया था ना, इस गैप को पूरा करने के लिए मार्केट गया। अभी अभी अगर यहाँ पे कोई आ, क्या करता है ना, ग्रीन कैंडल अगर इस लाइन के ऊपर क्लोज करता है ऊपर जाएगा, मुझे नहीं लगता क्लोज करेगा, मुझे लगता है नेक्स्ट कैंडल डाउन जाएगा। तो मैं यहाँ पे रिस्क जो है छोटा सा ट्रेड लेने वाला हूँ। अगर ये ऊपर क्लोज होता है अप जाऊँगा, नीचे क्लोज होगा तो डाउन जाऊँगा। सो मैंने यहाँ पे एक ऑफ साइड के लिए ट्रेड लिया, सेवेंटी थाउजेंड का ही मैंने रिस्क लिया। और मैं ऑफ साइड के लिए ट्रेड क्यों लिया, बिकॉज अभी अगर आप देखते हो ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल था, जहाँ से देखो दो कैंडल यहाँ पे देखो रिवर्सल लेकर नीचे आया था, इसने यहाँ पे ब्रेकआउट जब किया था सपोर्ट बना के ऊपर गया था, फिर मार्केट जब नीचे आया देखो एक रिट्रेसमेंट लिया, ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद देखो सेम लेवल पे मार्केट ने रेजिस्टेंस दिखाया, दिखाने के बाद उसी को देखो मार्केट ने ब्रेकआउट किया, जब ब्रेकआउट किया सो दैट हम लोग यहाँ पे ऑफ साइड के लिए ट्रेड लेंगे, ठीक है। और थिंग इज दैट देखोगे तो ये जो मार्केट रिट्रेसमेंट भी हुआ था ना, इस बॉटम से टॉप तक अगर आप कंसीडर करोगे उसका फिफ्टी परसेंट के आसपास से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर गया होगा, ठीक है। बिकॉज अभी अगर देखते हो इस पॉइंट से यहाँ तक कंसीडर करते हो रेड एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन को या फिर ये वीक को कंसीडर करते हो, तो ये, ये ट्रेंड का, ये स्विंग का फिफ्टी परसेंट का लेवल से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा था, ठीक है। तो इसने इस लेवल को ब्रेकआउट किया तो अभी वाला कैंडल को ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे हम लोग मल्टीपल एसेट पे हम लोग ट्रेड करते हैं, Candlestick psychology देखते हैं, विद दैट प्राइस एक्शन को थोड़ा बहुत कंबाइन करते हैं, ठीक है। अगर इतना अगर आप कर लोगे ना, अगला ट्रेड जो है ऑफ साइड के लिए जा सकते हैं। जैसे मैं आपको बोलता हूँ कि अगर किसी एक लेवल को ब्रेकआउट कर रहा है, ठीक है, किसी एक लेवल को ब्रेकआउट कर रहा है और एक ट्रेंड ऑफ साइड का ट्रेंड है, तो अगर उसका जो टेल का वीक हेड का वीक से छोटा है, मतलब हेड साइड का वीक बड़ा है, टेल का वीक छोटा है, एंड किसी एक लेवल को ब्रेकआउट कर रहा है उससे पहले मतलब सेम कलर का दो तीन कैंडल बन चुका है, तो मार्केट कंटिन्यूस डायरेक्शन में जाने के चांसेस है। ये ऑलरेडी मैंने आपको एक एस एस पैटर्न पे आपको समझाया हुआ है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर एक हर एक सिचुएशन में ये काम करने वाला है, ठीक है। बट जैसे कि मार्केट यहाँ पे देखो, ये ये मार्केट ने देखो यहाँ पे क्या किया, इसने यहाँ पे ब्रेकआउट किया, ठीक है, यहाँ पे ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करने का ब्रेकआउट करने का देखो मार्केट नीचे आ गया, ठीक है, नीचे आ गया। यहाँ पे अगर आप देखते हो ये वीक और ये वीक के बीच में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं, ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है।
तो ये ट्रेड अपना आ, मतलब यहाँ पे दिख रहा है कि रेड कैंडल हो रहा है, बट मेरे हिसाब से ये ग्रीन कैंडल बनाना चाहिए था। अगर ये रेड कैंडल इसके ऊपर भी क्लोज करता है तो वन स्टेप मार्टिंगल पे एटलीस्ट तो विन हो ही जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये नीचे आ गया और स्टील, तो मैं यहाँ पे एक ऑफ साइड के लिए ट्रेड ले रहा हूँ ओनली सेवेंटी थाउजेंड का। मैं क्यों ट्रेड ले रहा हूँ, बिकॉज देखो इसने यहाँ पे ब्रेकआउट किया था और ये जो हेड बनाया था, देखो कभी कभी इस टाइप का एक एक एरर आपको देखने को मिल सकता है, उस एरर के लिए आपको प्रिपेयर रहना होगा। एंड अभी अगर आप देखते हो मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस क्यों ले रहा था, यहाँ पे अगर आप देख, देखोगे ना लेफ्ट साइड पे, यहाँ पे आप देखो एक रेजिस्टेंस लेवल था जहाँ से मार्केट ये रिजेक्शन दिखाया था, रिजेक्शन दिखाया था, उसी लेवल पे मार्केट ये रिजेक्शन दिखा रहा है, ठीक है। तो इस टाइप का कभी-कभी एरर होता है, तो उसको, उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना होगा पहले से। एंड आप देखोगे तो इजी कैसे मार्केट ने यहाँ पे, अ, हेड साइड का जो वीक है बड़ा था, एक कैंडल यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल भी था। यहाँ पे अगर कोई रेजिस्टेंस लेवल नहीं होता ना लेफ्ट रेफरेंस पे, जैसे मतलब ये लेफ्ट रेफरेंस पे कुछ कैंडल नहीं बना होता तो ये candle next candle off side के लिए जाता है। तो ये रेजिस्टेंस के वजह से यहाँ पे एक आपको देखने को मिला डाउन साइड का, ठीक है। तो बस वही है। एंड, uh, अगर आप डिफरेंट, uh, एसेट पे चलते हैं, यहाँ पे ये ट्रेड तो विन हो ही रहा है, ठीक है, क्लियर आईटीएम है, ठीक है। तो अभी तक अगर आप देखो हम लोगों ने कितना भी ट्रेड लिए, सभी के सभी ट्रेड अगर आप देखते हो बैक टू बैक विन है, ठीक है। तो आपको ऐसे ही करना पड़ता है अकाउंट ग्रो। एंड अगर आप प्रॉपर लॉजिक के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको कॉन्फिडेंस रहेगा तभी आप प्रॉपरली एनालिसिस कर पाओगे। आप लोग देखे होंगे कभी-कभी मार्केट रिस्पेक्ट नहीं करता है, बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है, एक दो ट्रेड लॉस होने के बाद ना कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है एंड उस कॉन्फिडेंस लूज के चलते हम लोग गलत डिसीजन लेते हैं। बट अगर आप माइंडसेट को ऐसे प्रिपेयर करते हो, रिस्क भी अपने लिमिट के अंदर लेते हो, तो लॉस होगा भी तो आपका वहाँ पे कॉन्फिडेंस डाउन नहीं होगा, because you have potential to recover and you have the knowledge, you have the capital to bounce back again. But अगर आपके पास कैपिटल नहीं रहेगा, whenever you will taking the risk, आपको ये माइंड में आएगा if this trade going against me then what will I do, where I will find the capital, where I will, uh, get the knowledge, where I can, uh, get something so that I can recover this loss, ठीक है। तो इसके लिए आपको आपके पोटेंशियल के अंदर ही रह के ट्रेड करना होगा, ठीक है। अब मेरे पास, मैं क्या यहाँ पे एक करोड़ कैपिटल लगा के ट्रेड नहीं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, बट हमेशा मैं एक लिमिट पे रखता हूँ कि हाँ मेरा दस लाख का लिमिट है, अगर दस लाख कैपिटल को मैं ग्रो कर पाऊंगा एक करोड़ तक तो बहुत सही है, अगर लॉस भी होगा तो मैं उतना लॉस तक मैं झेल पाऊंगा इस चीज़ को ना। तो वैसे ही इसलिए मैं छोटा अकाउंट को ग्रो करता हूँ, प्रॉफिट निकाल देता हूँ, फिर मैं फिर छोटा से स्टार्ट करता हूँ। इससे क्या होता है, आपका माइंडसेट को फिर से फिर से रिवाइज होता जाता है।
तो अच्छा लगा होगा बिकॉज जो भी मैंने एफर्ट दिया कम्प्लीटली लाइव ट्रेड लेके आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया, मेरा व्यू, मेरा माइंडसेट, मैं कैसे ट्रेड करता हूँ, कैसे risk management करता हूँ, प्रॉफिट होता है तो कितना ले,
रिस्क लेता हूँ, अगर एक बार एक आ, मेरा गोल अचीव होने के बाद मैं फिर से कहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ये सारा चीज़ आपको देखने मिले होगा। एंड ऐसे ही अगर आप ट्रेड करोगे तो भी आप मतलब धीरे धीरे धीरे, मैं नहीं बोलूँगा कि आप एक ही बार में अपना लॉसेस को रिकवर कर लोगे, बट धीरे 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 अगर आप करते जाओगे, आप एक टारगेट एक गोल बना लो कि मेरा मेरे पास दस हज़ार का कैपिटल है और मुझे डेली का five hundred six hundred rupees अगर हो गया तो मेरे लिए एनफ है, उस दिन मुझे और ट्रेड करने की कोई ज़रूरत ही नहीं। अगर ऐसे माइंडसेट के साथ आप ट्रेड करोगे ना तो ईजी होगा। एंड मैं हमेशा बोलूँगा कंपाउंडिंग करो, बट अपने कैपिटल का लिमिट के अंदर रह के कंपाउंडिंग करो, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे पास दस लाख कैपिटल है, मैं वहाँ पे दस हज़ार पंद्रह हज़ार से कंपाउंडिंग करने के लिए कोशिश करूँ। अगर लॉस भी होगा ना, दस हज़ार का ही तो लॉस होगा ना, वो भी कितना परसेंट होगा दस लाख का, एक परसेंट होगा। अगर मेरे पास सौ डॉलर कैपिटल है तो मैं एक डॉलर से कंपाउंडिंग करूंगा, एक लगा के तीन होगा, मतलब वन पॉइंट एट होगा, वन पॉइंट एट से थ्री पॉइंट फोर होगा, थ्री पॉइंट फोर से सिक्स होगा, दो तीन स्टेप कंपाउंडिंग हो जाने के बाद फिर से वन डॉलर पे आ जाओ। तो ऐसे risk management करोगे ना तो आपका जो विनिंग परसेंटेज वो चांसेस इंक्रीज होने वाला है। लोग क्या करते हैं ना, आते हैं स्टार्टिंग में मेरे पास दस हज़ार है लगा लो, दस हज़ार विन हो गया तो बीस हज़ार हो गया, नहीं तो जीरो हो गया। भाई ऐसे trading नहीं होता है। अगर आपको लॉन्ग टर्म सर्वाइव करना मार्केट पे, then you need to follow your risk plan, risk management, trading plan, इसके ऊपर आपको फॉलो करना होगा, स्ट्रिक्ट काम करना होगा, तभी जाके हो पाएगा। अगर वही मिस्टेक्स आप बार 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 कर रहे हो तो पाँच साल क्या दस साल क्या कभी आपका कुछ नहीं होने वाला। बट अगर आप मिस्टेक्स से सीखना स्टार्ट करोगे तो एक ऐसा टाइम आएगा तो वहाँ पे आपको वो मिस्टेक्स आप अवॉइड करोगे, इग्नोर करोगे। मैंने कई बार ऐसे हुआ है दस डॉलर अकाउंट को मैंने पाँच हज़ार डॉलर तक लेके गया, उसके बाद मैंने जीरो कर लिया। अभी के बात नहीं कर रहा हूँ, पहले की बात कर रहा हूँ। अभी भी होता है कभी कभी। देखो ह्यूमन मतलब मीन्स एरर है ही, ठीक है ना, आप पूरा हंड्रेड परसेंट चीज़ को कभी कंट्रोल नहीं कर सकते हो। क्या मेरे से इमोशंस नहीं आता? क्या मेरे से कोई भी भूल नहीं होता? होता है, मेरे से भी होता है, बट वो आपका एक लिमिट होगा जहाँ पे आप दस में से पाँच बार करें तो वहाँ पे दस में से एक बार करोगे, ठीक है। बट नाइन टाइम्स आप खुद को कंट्रोल कर लोगे, खुद को डाइवर्ट कर लोगे, ठीक है। तो ये वीडियो के पीछे लॉजिक वही था। अगर आप एक प्लान, trading प्लान के risk management के साथ आप काम करते हो, डेफिनेटली आपको भी बेनिफिट होने वाला है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। एंड इस वीडियो का मैं टारगेट रखूँगा लाइक्स का, टेन के लाइक्स का एंड पंद्रह सौ कमेंट्स। आप लोग इतना लाइक्स करते हो तो मेरा डिमांड भी उसी हिसाब से बढ़ता जाता है, ठीक है। टेन के लाइक्स आप लोग पूरा कर ही दोगे, मुझे पता है। नेक्स्ट वीडियो पे मैं आप लोग को एक, जैसे मैंने बोला था श्योर शॉट सेवन Strategy में देने वाला हूँ, वो दूंगा। एंड हर एक वीकेंड पे जैसे मैं एक बोला कि सैटरडे संडे के अंदर मैं कोशिश करूँगा Candlestick psychology वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।